तो आज की हमारी इस online class में हम बात करने जा रहे हैं protection method मतलब कि excel की file में sheet में range में आप ताला कैसे मालेगे हैं protection से अंभव होता है ताली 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 तो सबसे परहे जिस्टा को जानते हैं कि हमें protection की जरूरत क्यों परती है देखें आपके पास Excel data file में पास यही file है मैं चालता हूँ कि मेरे इस sheet को मेरे permission के बगार कोई इस पर कोई changing ना कर से या इसको कोई देख न सके या select ना कर सके copy ना कर सके इन सब चीज़ों के लिए foundation रहाने के लिए हम protection का इस्तमाल करते हैं तो protections के अंदर में कैसे होगा सबसे तो मैं चालता हूँ कोई change ना कर सके तो sheet के ऊपा right click करूंगा और यहां पर आपके पास पास पर डाल देंगे and okay and password confirm करेंगे and okay तकि password confirm करने से पहले ध्यान रखिएगा यहां साब mention है कि if loss and forget your password it cannot be recovered Microsoft बोलना है आपको तो आप password आपके पास याद हो password भूल गया है तो password recovered नहीं होगा हलाकि एक दो तरीका है जिससे password recover किया रहा सकता है बहुत सारे add-ins होते हैं इसके दिए password तोड़ सकते हैं लेकिन सारी password को तोड़ना यह possibility नहीं है और password की length और strong पर depend करता है कितना strong पास्वर्ट आपके पास्वर्ट कीजिए और यहां पर प्रोटेक्ट शीट आएगा इस पर क्लिक कीजिए और यहां पर अन प्रोटेक्ट दोनों को select करते हैं नहीं जिसे आपने protect है तो अन प्रोटेक्ट होगा और अन प्रोटेक्ट होगा तो प्रोटेक्ट होगा एक ही option है इसमें दो चीज आएगी आगी समझें है उसके अंदर जो चेक बॉक्स है उसके बारे में मैं discussion करता हूं दूर में अच्छा हां मैं उसी चेक बॉक्स की बात कर रहा था उसमें दोनों को select हो वो by default select होता है उसको छोड़ दीजिए यहां पर जैसे कि हैं कर लिया आप तो आप किसी भी तरह के नहीं कर पाएंगे किसी भी तरह के अधिशन हम नहीं कर भाएंगे बद हम बेटा को select करके copy कर सकते हैं आहां बात आती है हम यह copy भी ना कर सके है ठीक है हम copy भी ना कर सके ऐसे कुछ करना है तो copy को तो रोका नहीं जा सकता करने के लिए क्या जरूत पड़ती स्लेक्शन की वेगार selection के आप copy तो नहीं कर सकते न सर्थ तो जब हम इसको एक बाद फिर मैं unprotect करता हूं जब मैं इसको protect करता हूं तो यहां पर आप देखिए यह allow or user of this worksheet tool यह क्या है कि after the protection password के बाद किन-किन चीजों को select किया जा सकता है किन-किन चीजों पर याप use कर सकते हैं बसे हमने short पे click कर दिया तो password देने के बाद आप saw data को short कर सकते है filter पे click कर दिया filter कर सकते है अगर मैं इस फॉर्मेट से पे click कर दिया तो मैं आपको changing तो नहीं कर सका लेकिन इसके उन पर formatting कर सकता हूं और color वगर use कर सकता हूं ठीक है इसे color कर सकता हूं ठीक है इसे color कर सकता हूं गुरी इबनिंग कहां थे है तो उसी तरह से जो हम प्रोटेक्ट करेंगे और प्रोटेक्ट करते समय मैं यहां पर यहां पर यहां पर आपको लॉक्त से अनलॉक्ट से क्या होता है अब त्री दिर में डिसकर्स करेंगे फिलहाल इस रजी है कि आपका कि आपको कॉपी को रोपना है तो दोनों को हटाना पड़ेगा कि आपको कर दिया अब कहीं पे क्लिक ही नहीं होगा तो पॉपी क्या होगा क्या सब्सक्राइब समझ मैं है समिंदर जी अलो अलो ठीक है सर समझ मैं है कि नहीं सर आया समझ मैं है पुरा है टोटल सीट ब्लॉक सीट ब्लॉक कहीं डी क्लेक्शन ने हो सकता है अब चलिए अब चलते हैं कि हमने इसको स्रेक्ट कर लिया अब मुझे इसको प्रोटेक्शन से बाहा रखना समझे मैं चाहता हूं कि बागी इस एलो अडिया कि बागी अडिया पे कहीं भी टाइप ना हो सके पर इसके हम टाइप कर सके तो हमने क्या क्या है बागी इस एरिये कि मादीजी इस एरिये को June को मैं सेलेक्ट करता हूं हार एक सीच को होताए इसकी फॉरमट we cadaSale के सबसे लास्ट प्रोटेक्शन ओडे और जाएंगे यहां आपका लॉक होता है लॉक होता है ना हम लॉक होता है इस लॉक का मतलब क्या होगा इस Locked का मतलब हुआ कि ए पासवर्ड को पासवर्ड प्रोटेक्शन है उसको सपोर्ट करें मैंने क्या कि इस Cloud Area को सेलेक्ट किया और इसका password मैंने हटा दिया अब लोक्ट हटा दिया तो जब मैं इसको प्रोटेक्ट करूँगा तो पूरी शीट आपका लॉट है, इसलिए आपका अनलॉट है पासपर डालिए, ओकी कीजिए, अम मैं यहां कुछ नहीं कर सकता है, यहां कर सकता है इसमें आगे परते हैं, अगला ओप्शन इसमें है, कि मैं इसी को उल्टा करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ, कि जो colored area है, इस पे हमारा password रहे, बाकी area भी पासपर ना हूँ तो हमने पूरी सीट को select कर दिया, right click, format save, और मैंने locked को हटा दिया अब पासपर डालने से पूरी सीट के ओपर type हो सकता है, बट मुझे इस पे type नहीं करना है तो इसको select किया और इस पे वाकास हम locked को लगा दिया, अब यहां पे password डालिये, अब मैं यहां पे type कर सकता हूँ, बट यहां type अब कर दिया को अब यहां पे अब यहां पे इसमें कि इसने क्या होता है, बचली एक चोटा साइजम्पर के साथ आपको समझाते हैं, तो मैं यहां पे name, यहां पे quantity, यहां पे MR और यहां पे amount के लिए हम दे क्या किया, amount है हमारा, यहां पे GST है, यहां पे commission है, यहां पे यहां पे total है, यहां पे देग्ट है, यहां पे देग्ट है, यहां पे देग्ट है, यहां पे इसे comment है, तो amount जो है, ओ है quantity भी, multiply by गमार भी, GST है amount का 18%, और commission है amount का 2%, और total भी इंको आड़ देग्ट है, यहां पे देखता हूँ कि पूजा, नंबर दिया, यहां पे बागी अपना हम क्लेक्लेच हो जाता है, फिर मुझे यहां पे date of time दाकर लाकर लिखना हो जोता है, यही date column है, कि मुझे यहां ताइप करने के बाद, चाह इस्टा कॉलंग को जम्ट करना करता है मतलब कि हर बार मेरा पांच सेकेंड बेस्ट हुआ है दूसरी चीज इस पर क्या फॉर्मला लगा हुआ है हम कोई देख लेता है तो मैं चाहता हूँ कि इस पर मैं ना टाइप कर से कूर ना करसर इस पर जा सके तो मैं पहले पूरी सीट को सेलेक करूंगा राइट क्लिक वामेट सेल और इसको डॉप हटा दूगा और फिर हम इस कॉलन को सेलेक करेंगे और प्रोटेक्शिट वामेट सेले में इसको लॉप करूंगा मतलब कि अब जो ओके करने के बाद पास पर डालूँगा तो इन चार कॉलन पर टाइप नहीं होगा बाकि सब पर टाइप होगा आप देखें तो जैसे टाइप मालूंगा स्ती पे एज कॉलम में जाके कर सो जाएगा एक ही टाइप अबन माया जलेंदर जी एक सर साबज माया एए जलेंदर जी जलेंदर जी इस जिबन माया गया वो डाउट नहीं आपको लो डाउट सर अच्छा है अच्छा आपको जाएगा इसको अनुदर जाब पर समझाओ जिसे कि यहां पर मालग भी में एक फॉर्म बना रहा हूं और यहां पर इस तरह से सर यह कोई बनी बनाई में सीट पे हम यह यूज कर सकते हैं मुझे मुझे इसी पर टाइप करना है कही और टाइप नहीं करना है मुझे पर जाब बनाई मिनां पर सकते हम इसां पर पर इसको फाम और पर बसकत था जिसे अल dus half और पर इसमें पर भी मुझे तरह सब्पर सब्सक्राओ कि जाल की में अब बनीरवी सीट है उस पे हम क्या यह यूज कर सकते हैं? अब बनाई एक डेटा है उसमें कुछ पार्ट है जिसे हम नहीं चाहते कोई और चेंज करें या फिर गलती से भी कुछ चेंज हो जाए प्रूटनक्सी फराग हो जाएगा अब कर सकते हैं चाही किजिएगा दिखके लोगारा पताईएगे मुझे अब मैं चाहता हूँ कि मेरा कुछ फॉर्मूला को इरिंट किया था ना तो इस पे तो करसर ही नहीं जा रहा है लेकि मैं चाहता हूँ कि करसर जाए फिर भी फॉर्मूला ना देख पार मैं फॉर्मूला बारकर डिसेबल करना चाहता हूँ सिर्फ सेलेक्टेट सेल्स के लिए तो मैं इस पे राइट क्लिक करूँगा फॉर्मट से रुके जाओंगा और यहां से हम खीडेन दिख रहे हैं आपको खीडेन कर दूंए यहां इस ठीक है और यहां इचे ओके कर दीजिए अफिर इसके बाद आप आईए प्रोटेक्ट शीप और यहां पास्पर डाल देजिए और अगुछ भी करना इसे लिए देखें उपर हट गया अब यहां के मैं कल्चल आँगा तो मुझे दिखेगा इसको कॉपी करके और भी पेस्ट यहां पेस्ट कर दिया इसका फॉर्मूला पेस्ट नहीं हो सिर्फ उसका वैल्यू पेस्ट हो क्या हो अश्मेंदर जी पूछना है सुझी जी इसमें एक चीज़ मैं पूछना कर रहा है कि मालोग कोई ऐसे अटेंडेंश शीट है तो उसमें जो है मैं चाहता हूं कि ऐसे सिरफ जो सिस्टम डेट है उसी दिन ही और हो सके जो सिस्टम डेट से पहले की डेट से उसमें उल्टरेशन ना हो तो अगर फाइल कुछ बनवानी हो तो कैसे कर सकते हैं तो अगर आप फाइल एसे वह अटेंडेंस मना के देज़ेगा उसमें एक कोटिंग लगा देज़ेगा आप फिस्टम डेट के दिन ही वह अलाओड है बाकी दिन उससे पीछे की डेट में वह अलाओड नहीं जिस दिन आए मैं इस से पहले बी दो थिन पोड़े की असके आई इस तो मुझे अपना फाइल रेटिकर के देज़ेगा मैं इक कोड़ लाओड दागी दूनाओड मैं फाइल बेज दूगा ओके थैंक्यू अब इसमें आगर आगे अगे अगर रो रो एंड कोलूं का अलो इसरे डिलेट कोड़ दोना थाई है है अब यहां पर प्रटेक शीप में अगर यहां पर अगर आप नहीं दे रखाएकर इसर्ट अन यहां तो होगा ही नहीं में लाव दीगे कि नहीं को इनकी पास्मार डान ले से बाद नाप लिया अब नम pollution नेकी PCR तो पतवाएगा इंसर्ट पर पाएगा में प्रेक चेक तो लोगे तो ने रहा नें सकत wand restrictions किया है कि अ अच्छा बिंदो प्लस अब मैं चाहता हूं कि इन दो मालीजी मेरे पाद दो याद दो से ज्यादा एरिया मैं चाहता हूं मैं चाहता हूं कि इन पासपर्ट दो अलग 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 पासपर्ट देना चाहता हूं तो मुझे इस पर क्या करने होंगे मुझे इस पर यहां ऊपर में आपका रिव्यू टैब है रिव्यू टैब के अंदर यह आपका आता है है अलाओ एडिट रेंज अलाओ एडिट रेंज यहां दिकर आपको इस अलाओ एडिट रेंज पर आएं और इसी पर आपका रामने होता है हम न्यू न्यू टैं है है हमाट अअव पर इस पर अपना अपना अभटiszर मिलों हैं कर दो डिना दे अगरभाज संदी नहीं कि इन दे आपने यह の पार का था है जो अब्स निया और आपको एडिया को यह खुुश क WarnerMO पास्पर को कनफॉर्म करता हुआ, फिर मैं नूप पे गया और हम यहां पे दूसरा एडिया यहां से से रख कर देता हुआ और यहां पर मैं दूरा पास्वर डालता हूं पास्वर करता हूं इसके बाद इसको अपलाई करके ओके कर देता हूं अब यह वाकिंग नहीं है यह वाकिंग कब होगा जब इस पे मैं अपलाई करूँगा प्रोटेक्शन को सीट के उपर राइट क्लिक और यहां पे प्रोटेक्ट शीट और यहां हम अपना पास्वर्ड अपलाई कर देंगे अब जैसे ही मैं इस पे टाइब करने जाऊंगा मुझसơi पास्फ़र गूशेयों मैं इस पे पास्वर डाल दिया तो हमने पास्फ़र इसका डालाई तो मैं इसपे काम कर सकता कब जब तक कि मैं फाइल को री ओर्पिन ना करूँ जैसे हम फाइल को री ओर्पिन करेंगे यह वापस पास रमानेगा और यहां करेंगे इसका अदर पास करेंगे सब्सक्राइब करें आपको अब बात आती है कि हमने सीट के बाहर बहुत सावी प्रोटेक्शिंग कर दिये लेकिन सीट पे बहुत सावी प्रोटेक्शम नहीं हुए करें लेकिन सावी खुந अवार दिदतै नहीं है झारो, भरेकिन सीट प्रोटेक्शम प्रोटेक्शम नहीं तो अब यहां पर देखिए आपके सामने होता है प्रोटैक्ट वर्टोप अब आपने प्रोटैक्ट वर्टोप कर दिया इसका मुतलब है कि इसमें अब जो है तो है कि life be फांसर का नहां डाल लिए दालेजैने कुछ नहीं कर लगएगा कशवर है तो सीट को किसी भी तरह से बचस्दि कर पाएगा न सीट taraf कर पाएगा न सीट पर कर पाएगा है नी को कुछ बहुत नहीं कर पाएगा बना आगया वो राउटेस है आपको अब हम बात करते हैं फाइल की ओपिनिंग पास्वर्ड इस फाइल को ओपिनिंग पास्वर्ड कैसे है तो यहां अगर मालते फाइल है इसको save एज करते समय जब आहां पर नेम देते हैं फाइल का टाइप देते हैं फाल के name और फाल के type देते हैं, हमसी के नीचे आता है tools tools में होता है हमारा general option इस general option पे जाए और password open and password to modify डोनों same password होगा और पैंड लगवी दर सकते, same भी दे सकते एक password होगा तो उससे आपको फाइल open होगा तो दूसरा से modify होगा, आपको modify password नहीं है तो बोटिस इन ओर मकंटूर अर इस इट में बुचिक शेट अगिए और अगर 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 उपन में ही दें हम मोडिफाइमिन नहीं दें तो ले लेगा कोई दिकत नहीं है ठीक है लेकिन एक तो से राइज करने पर आता है ना मालेजी मेरा फाइल और लेडी सेवड है तो क्या होगा तो उस केज में यहां पर से लाइज करूंगा और से रैस करते समय सुर्दी इन्फो मिला होगा इन्फो के अंदर में यहां यहां पे आपके आता है चेक प्रोटेक्शन में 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 प्रोट ही नहीं हो लेकि अभी भी फिलाल कर रहा हूं कि ध्यान दखेगा पासबर्ट आप ध्यान से डालिएगा अगर भूल गया है तो रिकावर करना थोड़ा सा प्रोला में मुस्किल है ठीक है सर अब आप लोगे पास कोई डाउट या कुश्चन से या किसी टॉपी को रिपी प्रोड़ा चाहते हैं तो पूची सर वो जो आपने पिछली वर बताया था मैंने उसके अंसर आपको बेजे थे आपने का था नहीं यह रॉन है उसका बताएंगे क्या राइट अंसर हो इसका बताता हूं और आपने तो स्ट्राइए नहीं किया सलंदर जी सरी सलंदर जी सोई स्वथन जी भूला जिसए कि माली जे कि यहाँ पर एकाऊंट नमबर है तो मेरा काना यह था कि मैं यहाँ वन लिखा और यहां पर वन लिखा और यहाँ पर हमेग तो कन्डीनल लियटी में अगर आप बात करें इसकी हाईैस की हाई-लाइट Heidi पहले को छोड़के दूसरे तीसरे को हाइलाइट करें तो यहां पर सबसे पहले चीज को जानना हुआ कि कैसे पता चलेगा जो वन है कि पूरे कॉलन में कितना बार रिपीट हुआ है हमारे पास एक फॉर्मला होता है काउंट इफ का इसको सेलेक्ट लें तो यह आपका नमबर दे दिया थ्री टाइन दिक्कत एए है कि यह इसी के तरह हाइट डूप्लिकेट के चलता है हर को तीन ही देगा तो यह आपका हर हाइट हो जाएगा तो मुझे ऐसा फॉर्मला ढूर करना होगा काउंट इफ हमने यहां पर एटू से एटू अगा दिया मतलब कि हमने तो रिफ्रेंज दिया और बुला कि इसी में दूना है आपको लेकि इसको नीचे ड्रैक करने से पहले पहले बार एटू को फ्रीज कर दिया अब मैं इसको नीचे ड्रैक करूंगा तो सिक्वेंस में आजागा रेकिए ऐसा क्यों है क्योंकि यह जो है हमने स्टार्टिंग पॉइंट को फ्रीज किया एंडिंग को नहीं किया है तो यह अपने से ऊपर तक ही काउंट कर रहा है नीचे के रिफ्रेंज को नहीं ले रहा है इसका कहां पर यूस होता है ऐसे हाइलाइट करने के जिए जैसे कि मालेज आपके बहुत सारे इंटी ही हो गई है तो आपके एक इंटी को छोड़के बाकी को डिलीट करना है एक आपका पहला इंटी जो हुआ है मालेज आपके को इंटी करने के दिया और उससे क्या किया है कि बहुत सारे वेलू को रिपीट कर दिया है तो आप एक को छोड़के बाकी सबको डिलीट करना चाहते है तो वहां पर ऐसा हो सकता है तो यहां पर हम कंडिशनल अगे सब्सक्राइब यहां यहां लगा देंगे और यहां पर बॉलने है कि बाई एक टिक अपार नो तो हाईलाइट करो यहीं तो भेजाता मैंने आउंटिफ नहीं था आपका आप देखे उस आगे पर लगा होगा है आप मैं देखा लेता हूं आपने मुझे इमेज बेजा है जी सर यह देखे आपके आपके दूसरा बाला देखे एक और भेजा है इससे पहले यह साइड हाँ इसमें कॉंटिफ है सर पड़ा-कड़ीये यह दिखे लेक्ट में इसमें इसमें काउंटिफ दिखा रहा है कि काउंटिफ आपके लगाए आपके फॉम्मूला वेजा वो तो दिखा नहीं मैंने इसको देखा कि इसने सिर्फ आई A1 से A5 कर नहीं सर जब यह फॉर्मेट बना ना मेरे को नहीं मालूम यह कैसे काउंट इफ स्टार्टिंग के कॉलम में आ गया देन यह जो नेक्स्ट वाला है यह बीच के कॉलम में आ गया इसमें कुछ सेटिंग है और मुझे सिर्फ कुछ दिखनी रहा था ना इसे लिए नहीं दिखा इसमें सबसे पेसे स्टार्टिंग कॉलंन में कांट इफ लिखा हुआ है इसका कुछ फॉर्मेटिंग होगा इंड चेक है चली आप आप इसा ही क्या होगा तो उची चीज है अब मैं इसमें क्या करूंगा फिल्टर लगाँगा और कलर वाले को फिल्टर कर लोगा है कि जो रहे वांकि सब डिलेट करूँगा है तो इसको फिलिटर करूंगा और फिलिट करूँगा हुआ है तरीका जो है गर नहीं अब देटा है आपकी उसमें करना चाहिए तो थोचा देखकत होता है कि वहां पर इस तरह की ऑफ्षर यूज़ किया जाते है समझ गें आप लोग को जी आप इसके प्रैक्टिस कीजए करकी क्लास में हम बात करेंगे अभी हम आपकी आधस क्लास होगी कि उसमें हाम sorting, filter, moving, sales, flash field, pivot table, data analysis, ऐसे topic को करेंगे। राट सर। श्रीक अच्छी तो मिल्ट है कर सेम टाइम। ओके बाई बाई बाई, बाई, बाई अच्छी आट जे में टावाना बाई जे जे जावाना बाई जे जावाना बाई हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है झाल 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 झाल